नमस्कार। माफी मांगना किसी से, बहुत से लोग क्या करते हैं, माफी मांगते हैं ना किसी से, गलती हो जाती है और किसी से माफी मांगते हैं ना, तो ऐसे मांगते हैं जैसे किसी के ऊपर एहसान कर रहे हो सामने वाले। बहुत से जने का माफी मांगने का तरीका आपने देखा होगा, और वो तरीका क्या होता है मैं आपको बताऊंगा। गलती की है और माफी भी मांगनी है, लेकिन माफी कैसे मांगेंगे, जैसे कि सामने वाले के ऊपर एहसान कर रहे हो ऐसे। आपसे गलती हुई है तो माफी मांगनी है तो सही तरीके से मांगिए माफी, दिल से माफी मांगिए। माफी मांगने के भी तरीके होते हैं। आप माफी ऐसे मांगते हो कि बेचारा सामने आप सामने वाला आपको माफ करे या ना करे, आपके मुंह पर तो आपको माफ कर देगा, लेकिन वो दिल से आपको माफ नहीं करेगा अगर आप इस तरीके से माफी मांगोगे तो। अगर आपसे गलती हुई है, नेवर माइंड, गलती आपसे नोइंगली हुई या अननोइंगली हुई, जानबूझकर हुई या अनजाने हुई, गलती तो हुई है, सामने वाले से माफी मांगना है, दिल से माफी मांगिए, ऐसे किसी का एहसान जताकर माफी मत मांगिए। बहुत से लोग माफी कैसे मांगते हैं मैं बताता हूं। माफी मांगते वक्त लेकिन शब्द का प्रयोग मत करें। बहुत से क्या करें, माफी मांगते उसे सॉरी लेकिन यार उसको ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन ऐसी बात है, मतलब अपनी बात को जस्टिफाई रखना। आप माफी भी मांग रहे हो सामने वाले से, लेकिन साथ में लेकिन शब्द का भी प्रयोग कर रहे हो, अपनी बात भी सामने वाले को मतलब सही जताने की कोशिश कर रहे हो कि मैं आपसे माफी मांग रहा हूं लेकिन आपके ऊपर एहसान कर रहा हूं। माफी मांगनी है, आपने गलती की है, सॉरी अपोलोजाइज करना है तो सीधा बोलिए ना सॉरी। ये क्यों बोलते हो सॉरी लेकिन ये नहीं वो था, ये नहीं वो था, ये लेकिन लेकिन ये क्या है? अगर आप किसी से माफी मांग रहे हो साथ में लेकिन कोई कारण बताओगे, कुछ जस्टिफाई करोगे, तो सामने वाला भले ही आपके मुंह के सामने आपको माफ कर देगा, लेकिन आपको दिल से माफ नहीं करेगा, क्योंकि आप तो माफी मांग रहे हो, साथ में उसको कारण बता रहे हो, साथ में उसे जस्टिफाई बता रहे हो, और ये, ये साबित करने की कोशिश कर रहे हो कि मैं भी अपनी जगह सही हूं फिर भी मैं सॉरी मांग रहा हूं। ये तो व्हाट इज दिस? आप अपनी जगह सही भी हो और फिर भी सॉरी मांग रहे हो, तो आप सामने वाले के ऊपर एहसान क्यों कर रहे हो? आपने गलती की है तो स्ट्रेट फॉरवर्ड माफी मांगिए सीधी, साथ में लेकिन करके ऐसे करके माफी मत मांगना। वो सामने भले ही माफ कर देगा लेकिन दिल से अगर कुछ नहीं यार, ऐसे ही बताने के लिए मेरे से माफी मांगा था, ऐसे मत कर। माफी मांगते वक्त लड़े नहीं और गुस्सा नहीं करे। बहुत से क्या करते हैं, अब गलती तो हो गई फिर भी गुस्से गुस्से में हाँ सॉरी अब नहीं कहूंगा ऐसा, सॉरी सॉरी, ये क्या?
वो लड़ते हाँ ठीक है चलो सॉरी होगी, मेरे से गलती हो गई, हाँ ऐसे, ये क्या आप माफी मांग रहे हो सामने वाले से लड़ रहे हो? ये आपका माफी मांगने का तरीका है? ये आपका माफी मांगने का तरीका नहीं है। आपसे गलती हुई है, आपसे कोई मिस्टेक हुई तो शांत मन से आराम से रिलैक्स होकर कहिए कि सॉरी मुझसे गलती हो गई, सॉरी। ये तो कोई बात होती है। अब आप लड़ाई कर रहे हो और आप कोई ऊंच नीच बात हो गई और फिर वापस उससे गलती मांग रहे हो, हाँ ठीक है मेरे से गलती हो गई, सॉरी, आज के बाद नहीं करूंगा, सॉरी सॉरी। ये क्या आप गलती मान रहे हो या सामने वाले के ऊपर एहसान कर रहे हो? आप लड़ाई झगड़े में कभी भी लड़ाई वक्त करते वक्त सॉरी ना मांगे, कभी गुस्से में किसी से सॉरी मत मांगे। माफी मांगनी है वाकई में दिल से मांगनी तो शांत मन से आराम से, बात जब शांत हो जाए तब उसके पास जाके मांगिए माफी, सॉरी हाँ मुझसे गलती हो गई। वरना आप गुस्से में लड़ाई करते वक्त माफी मांगोगे तो वो आपकी माफी माफी नहीं होती है, वो तो सामने वाले के ऊपर एहसान जताना हो गया कि आप उसके ऊपर एहसान जता रहे हो माफी मांग के। ऐसी माफी मत मांगना। एक बार आपको गलती हो गई उस पर आपने माफी मांग ली, दोबारा वही गलती मत करना। आपने चलो आपने आप पति पत्नी हो, आप दोनों के बीच में ऊपर नीचे बात हो गई, पत्नी को आपने शायद आपने ऐसा कुछ कह दिया, उसी बात के लिए आपने माफी मांगी, चलो ठीक है आगे नहीं करूंगा। फिर दोबारा वही आप बार बार गलती करते हो और बार बार पत्नी से माफी मांगते हो, तो व्हाट इज दिस? एक गलती के लिए आपको एक बार माफ किया जा सकता है, दो बार माफ किया जा सकता है, क्या बार बार माफ किया जा सकता है? अपनी गलतियों को दोहराना मत। आप बार बार गलतियों को दोहराओगे, बार बार माफी मांगोगे तो व्हाट इज दिस? वो कोई आपके माफी आपकी काबिल नहीं होती है, वो माफी माफी नहीं होती है। इसलिए गलतियों को कभी न दोहराओ। एक दूसरी बात, एक जबरदस्ती न करें माफी मांगने। ठीक है, आप दोनों के बीच में लड़ाई हो गई या किसी के बीच में लड़ाई हो गई तो आप सामने वालों को जबरदस्ती नहीं करें, मुझे माफ़ करें, गलती हो गई, ये हो गई। कभी कभी किसी के इमोशन ऐसे भी होते हैं कि वो तुरंत माफ़ नहीं कर पाता, थोड़ा टाइम लगता है उसको, चार दिन, पाँच दिन, दस दिन, हो सकता है महीना भर भी लगे। जब उसका मन शांत हो जाए ना तब वो आपको माफ़ कर दे। बहुत से लोग ऐसे क्या करते हैं, लड़ाई हो गई और फिर तुरंत जाके माफ़ी मांगते तो सामने वाला माफ़ नहीं करता। तो सामने वाला माफ़ नहीं करता, आप जबरदस्ती ना करें। उसका जब मन शांत होगा, जब वो रिलैक्स होगा, तब आपको माफ़ कर देगा। तो ये माफ़ी मांगने के कुछ तरीके हैं। माफ़ी मांगनी है तो ढंग से मांगिए, वरना आप अगर इस तरीके से मैंने जो बताया जिस तरीके से आप सामने वालों से माफ़ी मांगोगे ना, तो वो तो सामने वालों के ऊपर एहसान करने वाली बात हो जाएगी। इसलिए जब भी किसी से माफ़ी मांगो ना तो इस तरीके से मत मांगना, शांत तरीके से रिलैक्स होकर, और ना कोई कारण ना कोई आप कोई जस्टिफाई करके और सॉरी मत मांगना, सीधा जाके शांत मन से सॉरी मांगना, साथ में लेकिन परंतु ऐसे शब्द कभी मत कहना।